हेलो दोस्तों, हम आपको उस दिन करा रहे थे प्राचलिक समीकरण के बारे में, जहाँ तक हमने दूसरी वीडियो में आपको सत्रहवें एग्जाम्पल के दूसरे पार्ट तक हमने करा दिया था। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं, कुछ सवाल आपने भी सॉल्व किए होंगे, इसलिए अब हम आगे चलते हैं एग्जाम्पल सत्रह के तीसरे पार्ट की ओर। यहाँ पे एग्जाम्पल नंबर सत्रह का जो तीसरा पार्ट है उसमें उसने बोला है कि x बराबर x बराबर e की पावर थीटा, यहाँ पे ब्रैकेट में theta plus one upon theta, x बराबर आपको ये दे रखा है। इसके बाद यहाँ पे हमने y बराबर जो आपको दूसरा दिया हुआ है वो क्या दे रखा है, e की पावर माइनस थीटा, और यहाँ पे ब्रैकेट में theta minus one upon theta. ये आपको एक एग्जाम्पल दे रखा है जहाँ पे आपको d y over d x का मान निकालना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस एग्जाम्पल को। यहाँ से सबसे पहले मैंने आप लोगों को बता चुका हूँ कि x बराबर या y बराबर आपको दे रखा हो और तीसरी राशि हो तो उसको आप क्या बोलते हो, प्राचलिक समीकरण कहते हैं। तो सबसे पहले यहाँ से इसको हमने समीकरण नंबर एक मान लिया, इसको हमने समीकरण नंबर दो मान लिया। सबसे पहले समीकरण एक का, समीकरण एक का और तीसरी राशि कौन सी है यहाँ पे, थीटा के सापेक्ष अवकलन, अवकलन करेंगे। तो यहाँ पे जब अवकलन होगा तो क्या हो जाएगा, आप जानते होंगे d x upon d theta. इस पे आपको मैंने बताया होगा गुणनफल नियम, और गुणनफल नियम के अंतर्गत क्या होता है आप जानते होंगे कि यहाँ से क्या करोगे, पहला एज इट इज, ई की power theta as it is, और दूसरे का क्या करोगे अवकलन, दूसरे का अवकलन करो, थीटा का थीटा के सापेक्ष करोगे क्या हो जाएगा एक, क्लियर है। और यहाँ से वन अपॉन थीटा, इसका मतलब मैंने आपको एक बार समझाया होगा कि वन अपॉन एक्स का जब अवकलन करते हैं एक्स के सापेक्ष तो क्या निकल के आता है, माइनस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर। वो कहोगे आप कैसे, तो उसका प्रोसीजर मैं आपको समझा दूंगा। तो यहाँ से वन अपॉन थीटा का जब अवकलन करोगे तो क्या निकल के आएगा, वन अपॉन थीटा स्क्वायर।
क्लियर है? इसके बाद इसको आप यहाँ पे समीकरण नंबर तीन मान लो या फिर इसको आगे सॉल्व कर लो थोड़ा सा। तो यहाँ से जब सॉल्व करोगे तो डी एक्स एक स्टेप और रह गया इसमें, प्लस यहाँ पे क्या किया था हमने, पहला एज इट इज कर दिया, दूसरे का हमने क्या कर दिया, अवकलन कर दिया, फिर प्लस दूसरा as it is theta plus one upon theta, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका अवकलन ई की पावर एक्स का अवकलन क्या होता है, ई की पावर एक्स ही होता है। तो यहाँ तक क्लियर हुआ कि भाई यहाँ पे पहला एज इट इज, दूसरे का अवकलन कर दिया, फिर प्लस दूसरा एज इट इज और पहले का अवकलन, और पहले का अवकलन ई की पावर एक्स का अवकलन ई की पावर एक्स ही होगा। यहाँ पे इसको सॉल्व कर दो, d x upon d theta बराबर, इन दोनों में देख लो गौर से क्या कॉमन है, ई की पावर थीटा, ई की पावर थीटा मैंने यहाँ से कॉमन ले लिया। अब कॉमन लेने के पश्चात यहाँ पे जो बच रहा है आपके सामने, इसका क्या ले लो, एलसीएम ले लो, और यहाँ से जब टोटल का एलसीएम लोगे आप इन दोनों का, तो एलसीएम निकल के क्या आएगा, थीटा स्क्वायर। क्या निकल के आएगा, थीटा स्क्वायर। अब इसको सॉल्व कर लो, यहाँ से जब इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, थीटा स्क्वायर। क्लियर है? फिर यहाँ पे क्या बचेगा, माइनस वन। अब यहाँ से एलसीएम लोगे तो क्या आएगा, यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा प्लस थीटा क्यू, और फिर यहाँ पे क्या बचेगा, प्लस थीटा। क्लियर है? तो यहाँ पे ये आपने समीकरण नंबर तीन मान लिया इसको। यहाँ तक बताओ किसी को कोई समस्या? इसके बाद यहाँ से आगे देखो, यहाँ पे जब आपको दे रखा है समीकरण नंबर दो, तो यहाँ पे सेम ऐसे लिखोगे, समीकरण दो का थीटा के सापेक्ष अवकलन, और जब यहाँ पे अवकलन करोगे तो उसका प्रोसेस भी वो ही रहेगा, जैसे कि यहाँ पे d y over d theta, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पहला एज इट इज रखोगे तो ई की power minus theta as it is, दूसरे का क्या करोगे यहाँ पे अवकलन, तो दूसरे का अवकलन करो, थीटा का हो जाएगा एक, माइनस का चिन्ह वहाँ पे ऑलरेडी दे ही रखा है, तो वन अपॉन थीटा का मैंने अभी अभी आपको समझाया था, क्या निकल के आएगा, माइनस का वन अपॉन थीटा स्क्वायर, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो गया, one plus one upon theta square. इसके बाद आगे बढ़ेंगे प्लस, वो आपने क्या किया था, पहला एज इट इज रख दिया, दूसरे का अवकलन कर दिया, अब क्या हो जाएगा प्लस दूसरा एज इट इज, तो यानी कि theta minus one upon theta as it is, और यहाँ पे इसका अवकलन करोगे तो क्या निकल के आएगा, ई की पावर माइनस थीटा।
ठीक है, और फिर यहाँ से माइनस ई की पावर माइनस थीटा हो जाएगा। इसके बाद आगे देखो, और ये माइनस का हो जाएगा यहाँ पे चिन्ह, क्योंकि ई की पावर माइनस थीटा का हो गया तो यहाँ पे माइनस का चिन्ह आगे आ जाएगा। अब इसको थोड़ा सा आगे सॉल्व कर लो, यहाँ से इसको सॉल्व करोगे d y over d theta बराबर, यहाँ पे आपको सामने दिख रहा होगा कॉमन क्या दिख रहा है आपको, ई की पावर माइनस थीटा दिख रहा है, ई की पावर माइनस थीटा। वैसे यहाँ पे सेम इन दोनों स्टेपों में आपको कॉमन दिख गया होगा ई की पावर माइनस थीटा। इसके बाद कॉमन ले लो, इसमें से कॉमन ले लिया हमने ई की पावर माइनस थीटा, एलसीएम लो और एलसीएम क्या आएगा, थीटा स्क्वायर। यहाँ पे वही सेम, यहाँ पे क्या बचेगा थीटा स्क्वायर, और यहाँ पे क्या रह जाएगा प्लस वन। लेकिन अब यहाँ से आगे इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ पे क्या निकल के आएगा माइनस थीटा क्यू, ठीक है ना, और लास्ट में क्या रह जाएगा प्लस थीटा। इसको मान लिया मैंने समीकरण नंबर चार। इसके बाद देखो यहाँ पे आप लिखोगे समीकरण चार में भाग लगाना है किसका, समीकरण तीन का। यहाँ से जब भाग लगाओगे क्या बचेगा, d y over d theta बटे में d x upon d theta, और इससे ये कैंसिल हो गया। यहाँ पे भाग लगाइए आप, समीकरण चार कौन सा दे रखा है आपको, ई की पावर माइनस थीटा, तो यहाँ पे भाग लगा दिया theta square plus one minus theta cube plus theta upon theta square में, और समीकरण तीन कौन सा हो गया, ई की power theta theta square minus one plus theta cube plus theta upon theta square. Theta square से थीटा स्क्वायर कट जाएगा। जब यहाँ पे ये कट गया तो इसके बाद यहाँ से देख लो क्या बच रहा है, यहाँ पे, यहाँ पे बचेगा d y over d x. ये यहाँ से सॉल्व करने के बाद और बराबर में क्या रह गया, ई की पावर माइनस थीटा और यहाँ से theta square plus one minus theta cube plus theta.
बटे में ए की power theta, theta square minus one plus theta cube और प्लस थीटा, यही आपका आंसर है। तो ये था आपका एग्जाम्पल सत्रह का तीसरा पार्ट जो आपको सॉल्व करना था। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, आगे चलते हैं एग्जाम्पल अठारह। एग्जाम्पल अठारह में आपसे बोल रहा है यदि यदि x square plus y square बराबर t minus one upon t, ये आपको दे रखा है, इसको मैंने समीकरण नंबर एक, तथा x की पावर फोर प्लस वाई की पावर फोर बराबर आपको दे रखा है टी स्क्वायर माइनस, नहीं माइनस नहीं है प्लस है, plus one upon t square हो तो सिद्ध करना है यहाँ पे आपको। और क्या सिद्ध करना है यहाँ पे आपको कि x इंटू में d y over d x plus y बराबर जीरो, ये आपको सिद्ध करना है। तो यहाँ से चलो इसको देखते हैं, इसका हल जब करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे हमने इसको पहला समीकरण मान लिया, इसको हमने दूसरा मान लिया। तो यहाँ पे जब आप देख रहे हो कि t minus one upon t ये आपको दे रखा है, इसके बराबर दे रखा है आपको x square plus y square के बराबर दे रखा है, और यहाँ पे आपको x की पावर फोर प्लस वाई की पावर फोर बराबर आपको दे रखा है t square upon one plus t square. लेकिन यहाँ पे अपन एक बात देखें तो भाई यहाँ से अगर हम t minus one upon t का होल स्क्वायर निकालें, अब अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसे कैसे निकाल रहे हैं, तो इसके दोनों तरीके हैं, या तो आप x square plus y square का होल स्क्वायर निकालो, उसमें आपको एक स्टेप जोड़ना पड़ेगा और एक स्टेप घटाना पड़ेगा, या फिर आप सीधा सीधा t minus one upon t का होल स्क्वायर निकाल लो। तो यहाँ से जब one t minus one upon t का होल स्क्वायर निकालेंगे तो क्या रिजल्ट आएगा, t square plus one upon t square minus two into में टी इंटू में वन अपॉन टी, ये निकल के आएगा। यहाँ पे टी से टी कैंसिल हो जाएगा और इसके बाद ये वाला जो स्टेप बच रहा है कि t minus one upon t का होल स्क्वायर बराबर t square upon one upon t square और माइनस के टू, ये आपका हो गया समीकरण नंबर तीन। ठीक है, यहाँ तक कोई किसी को दिक्कत हो तो मुझे बता देना। यहाँ तक हो गया। अब इसके बाद जो आगे काम करेंगे वो क्या काम करेंगे कि समीकरण एक व दो से, समीकरण एक व दो से समीकरण तीन में मान रख दो, तीन में मान रखने पर, और जब यहाँ से मान रखोगे तो t minus one upon t का जो मान था वो क्या क्या था देगा आपको, x square plus y square. अब यहाँ पे क्या करना है, होल स्क्वायर, तो होल स्क्वायर लगा दिया मैंने। T square plus one upon t square की वैल्यू क्या दे रखी है आपको, एक्स की पावर फोर प्लस वाई की पावर फोर और माइनस क्या दे रखा है आपको दो। यहाँ से आप इसको सॉल्व कर लो, यहाँ पे इसको सॉल्व करोगे क्या निकल के आएगा, एक्स की पावर फोर प्लस वाई की power four plus two x square y square, ये कौन सा हो गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, उसी से सॉल्व किया है। बराबर यहाँ पे दे रखा है आपको एक्स की पावर फोर प्लस वाई की पावर फोर माइनस के टू, इन दोनों स्टेप से ये वाला स्टेप कट जाएंगे, जब इन्हें पक्षांतर करोगे तो ये यहाँ से कैंसिल हो जाएंगे। तो यहाँ पे आपके सामने क्या बच गया, दो x square y square minus दो बराबर जीरो, यही वाला स्टेप बच गया यहाँ पे। अब एक काम कीजिए, यहाँ पे आप कॉमन ले लो, और जब यहाँ पे कॉमन लोगे तो यहाँ पे दो ख़त्म हो जाएगा, या फिर आप इसको डायरेक्टली ऐसे कर सकते हो कि एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर बराबर, क्योंकि इसको पक्षांतर करोगे तो यहाँ पे ये रिजल्ट आएगा। एक मिनट देख लेते हैं इसको, ये माइनस का, ये माइनस का दो, तो यहाँ से क्या निकल के आ जाएगा, बराबर का एक आ जाएगा यहाँ पे। इसका आप अवकलन कर दो, और अवकलन करोगे तो देखो क्या आएगा, x के सापेक्ष अवकलन, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, यहाँ पे अवकलन करो गुणनफल नियम लगेगा, पहला एज it is, दूसरे का अवकलन करोगे क्या हो जाएगा two y dot d y over d x, फिर प्लस दूसरा एज इट इज, और यहाँ से अवकलन करोगे तो क्या हो जाएगा टू एक्स बराबर क्या है जीरो। समझ रहे हैं एक बार दोबारा से, पहला एज इट इज हो गया, दूसरे का अवकलन कर दिया यहाँ पे मैंने ये रहा वाई स्क्वायर करोगे टू वाई और dot d y over d x, फिर plus y square as it is और इसका दूसरे करोगे तो क्या हो जाएगा टू एक्स और बराबर क्या हो जाएगा जीरो। आगे देख लो यहाँ से, यहाँ से आगे इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ये two x square y dot d y over d x, और यहाँ पे क्या हो गया टू एक्स वाई स्क्वायर बराबर जीरो। यहाँ से दोनों में से कॉमन ले लो, और कॉमन क्या दिख रहा है आपको, कॉमन यहाँ पे हमें दिख रहा है टू एक्स वाई, और यहाँ से जब टू एक्स वाई कॉमन लोगे तो यहाँ पे देखो क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा x dot d y over d x, फिर प्लस, और यहाँ से जब कॉमन लोगे तो क्या बचेगा वाई, और बराबर क्या रखा है आपको जीरो। यहाँ से आप बाकी x dot d y over d x plus y बराबर जीरो, क्योंकि आपने ये वाला जो इसका आपने क्या कर दिया पक्षांतर कर दिया। तो ये था आपका एग्जाम्पल नंबर अठारह। अब इसके बाद प्रश्नावली की ओर पढ़ लेते हैं। वैसे तो प्रश्नावली सात पॉइंट चार के आप क्वेश्चन खुद सॉल्व करके देखें, और जिस किसी में दिक्कत आए उसको फिर मेरे को आप बताओ। जैसे कि यहाँ पे स्टार्ट कर देते हैं अपन। वैसे तो सिंपल है, खैर आप सॉल्व कर लोगे इसको। एक्सरसाइज जैसे कि सात पॉइंट चार की बात करें, इसमें से क्वेश्चन नंबर जैसे पहला दे रखा है, पहले का ए, इसमें क्या दे रखा है आपको x बराबर ए sec t, y बराबर क्या दे रखा है आपको b tan t, ये दे रखा है। यहाँ पे आपको समीकरण एक मानना है इसको, इसको दो मानना है। पहले का अवकलन कर लो t के सापेक्ष, क्योंकि तीसरी राशि t है, तो यहाँ से आपने लिख दिया समीकरण एक का t के सापेक्ष अवकलन, और जब यहाँ पे t के सापेक्ष अवकलन करोगे तो क्या हो जाएगा d x upon d t बराबर यहाँ पे एक अचर राशि है, sec t का अवकलन क्या होगा, sec t का अवकलन हो जाएगा sec t into में tan t। Clear है, ये आपका समीकरण नंबर तीन मान लो इसको। ऐसे ही आप समीकरण दो का, समीकरण दो का t के सापेक्ष अवकलन, सापेक्ष अवकलन, और जब यहाँ पे अवकलन करोगे तो क्या निकल के आएगा d y over d t, यहाँ पे अवकलन कर लो, b अचर राशि हो गई, टेन टी का अवकलन करोगे तो क्या निकल के आएगा sec स्क्वायर टी। इसको मान लिया समीकरण नंबर चार, समीकरण चार में भाग लगा दीजिए समीकरण तीन का। जब यहाँ पे भाग लगाओगे तो आप जानते ही होंगे क्या निकल के आएगा d y over d x, ठीक है। और यहाँ पे क्या निकल के आ जाएगा बी sec स्क्वायर टी, और अपॉन में क्या निकल के आ जाएगा ए sec t इंटू में टेन टी। यहाँ पे ये वाली घात कट जाएगी तो यहाँ पे क्या बचेगा d x up d y upon d x बराबर b upon a sec t upon tan t. यही आपको क्या है आंसर। इसके बाद इसमें आपको पहले का बी दे रखा है, उसको आप सॉल्व करके देखना। दूसरे में भी नॉर्मल सी बात है, आप खुद सॉल्व कर लोगे। दूसरे के बी ऐसे ही सेम, तीसरे का जो ए दे रखा है आपको उसमें भी आपको यही वाला काम सेम करना है। तीसरे का बी जो है वो भी, चलो तीसरे का बी देख लो एक बार, सॉल्व करके देखना, नहीं आया फिर मेरे को बताना। तीसरे का बी, तीसरे के बी में आपको दे रखा है कि x बराबर a theta minus sine theta पहला, और दूसरा दे रखा है आपको y बराबर a one plus cos theta. यहाँ पे आपको ये सॉल्व करना है। सबसे पहले इसको जब सॉल्व करेंगे तो इसको आपने समीकरण नंबर एक मान लिया, इसको आपने दो मान लिया। समीकरण एक का इसके सापेक्ष थीटा के सापेक्ष अवकलन, और जब यहाँ पे अवकलन करोगे तो क्या निकल के आएगा, d x upon d theta. यहाँ पे एक है अचल राशि, अब ध्यान से अवकलन देगा, थीटा का थीटा के सापेक्ष करोगे एक माइनस साइन थीटा का क्या होता है कॉस थीटा। इसको मैंने क्या मान लिया, समीकरण नंबर तीन। क्लियर है। अब इसके बाद ऐसे यहाँ पे कर दो, समीकरण दो का थीटा के सापेक्ष क्या करोगे अवकलन। यहाँ पे जब अवकलन करोगे तो क्या निकल के आएगा, d y over d theta बराबर ए यहाँ पे है ही, अचल राशि है। अब अंदर यहाँ पे अवकलन करोगे, एक का अवकलन क्या हो जाएगा जीरो, कॉस थीटा क्या हो जाएगा माइनस साइन थीटा। इसके बाद आप जानते हो क्या करना है, समीकरण तीन में वो समीकरण चार में, ये मैंने समीकरण नंबर चार मान लिया, भाग लगाना है किसका, समीकरण तीन का। यहाँ से अपन भाग लगाएंगे, भाग लगाने पे एल एच एस में तो वही बचेगा d y over d x, तो यहाँ पे जब d y over d x बचेगा तो यहाँ पे आगे रिजल्ट क्या जाएगा, माइनस का ए साइन थीटा, और यहाँ पे क्या बचेगा a one minus cos theta का फॉर्मूला होता है, और वो फॉर्मूला क्या होता है two sine square theta by two होता है, जानते होंगे कि two sine square theta by two. यहाँ से आगे इसको सॉल्व कर दो, माइनस का ए तो है ही, यहाँ पे साइन टू थीटा का फॉर्मूला क्या होता था two sine theta cos theta, तो ऐसे यहाँ पे साइन थीटा का फॉर्मूला क्या हो जाएगा टू Sine theta by two into में कॉस थीटा बाई टू हो गया। यहाँ पे नीचे क्या बच रहा है, ए इंटू में दो sine square theta by two, यहाँ पे ए से ए कैंसिल हो जाएगा, टू साइन थीटा से ये वाली घात कट जाएगी। तो यहाँ पे जो निचले वाले स्टेप में क्या बच गया, d y over d x बराबर ऊपर क्या बच रहा है आपका, two cos theta by two, two नहीं बच रहा सर, दो से दो भी कट चुका है, कॉस थीटा बाई टू बच रहा है और नीचे क्या बच रहा है, साइन थीटा बाई टू। तो यहाँ पे कॉस बटे साइन वही कॉट थीटा बाई टू, ये आपका तीसरे का बी। और इसके बाद जब आगे बढ़ेंगे तो आगे आपका स्टेप है चौथा सवाल। चौथा आपका लेंथी सवाल है जो पूरा सवाल बनता है छः नंबर के लिए। तो इससे पहले आप, क्योंकि इसके लिए अपन को अलग से वीडियो बनानी पड़ेगी एक छठवें सवाल के लिए, क्योंकि इस धांसू सवाल है, अच्छा सवाल है। इसके बाद आप देख लो चौथे का बी। चौथे के बी जब देखोगे तो उसमें आपको दे रखा है कि x बराबर a इंटू में cos t plus log tan t by two और y बराबर आपको दे रखा है a sin t। ये कौन सा क्वेश्चन हो गया आपका, क्वेश्चन नंबर चौथे का बी। यहाँ पर दे रखा है x बराबर a इंटू में cos t plus log tan t by two और y बराबर दे रखा है आपको a sin t। तो इस सवाल को देखेंगे आगे। यहाँ पे सबसे पहले इसको हल करेंगे। तो हल करने के लिए सबसे पहले आपको पता है कि समीकरण एक मानना पड़ेगा, समीकरण नंबर दो मानना पड़ेगा। तो यहाँ से जब इसको समीकरण नंबर एक मानोगे पहले वाले को, ये समीकरण नंबर एक हो गया, ये समीकरण नंबर दो हो गया। तो यहाँ पे सबसे पहले समीकरण एक का ही अवकलन करेंगे, समीकरण एक का, और किसके सापेक्ष होगा, t के सापेक्ष, t के सापेक्ष अवकलन।
टी के सापेक्ष अवकलन करो इसका, तो यहाँ पे हो जाएगा d x upon d t बराबर ए, यहाँ पे वही अचल राशि है, कॉस टी का अवकलन करोगे, कॉस टी का अवकलन करोगे क्या निकल के आएगा, माइनस साइन टी, फिर प्लस, इसके बाद आगे इसको लॉग, लॉग एक्स का क्या होता है वन अपॉन एक्स, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा one upon tan t by two हो गया। फिर टेन टी बाई टू का करोगे तो क्या निकल के आएगा sec square t by two, और फिर यहाँ पे इसका आगे करोगे टी बाई टू का तो क्या आएगा वन अपॉन टू। समझ में आया कि यहाँ पे सबसे पहले ए तो अचल राशि है वो तो निकाल दी हमने बाहर, कॉस टी का करो क्या हो जाएगा माइनस के साइन टी, इसके बाद plus log x, log x का करोगे तो क्या हो जाएगा वन अपॉन एक्स, एक्स की जगह क्या रहेगा टेन टी बाई टू, फिर टेन टी बाई टू का करोगे तो क्या निकल के आएगा sec square t by two, और फिर sec square t by two का करोगे तो क्या निकल के आएगा वो टी बाई टू का करोगे तो क्या हो जाएगा वन अपॉन टू। इसको आगे सॉल्व कर लो, इसको जब आगे सॉल्व करोगे तो इसका भी सके अंदर गुणा कर लो या फिर इसे बाहर ही रहने दो, ये तो यहाँ पे है ही माइनस के साइन टी, फिर प्लस यहाँ पे इसको चेंज करोगे तो one upon sine t by two upon cos t by two, ये हो गया। इंटू में यहाँ पे इसको चेंज करोगे तो क्या हो जाएगा one upon cos square t by two, और इंटू में यहाँ पे क्या करोगे वन बाई टू यहाँ पे है ही। इससे ये वाली घात कैंसिल हो जाएगी एक। यहाँ पे आगे बढ़ोगे, ए यहाँ पे आपको दे ही रखा है माइनस साइन टी, फिर प्लस, और यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे एक फॉर्मूला बन गया two sine t by two और कॉस टी बाई टू, ये फॉर्मूला बन गया। यहाँ से आप आगे चलोगे तो ए तो यहाँ पे है ही, माइनस साइन टी दे ही रखा है आपको, फिर प्लस और एक इसका फॉर्मूला हो गया two sine t by two cos t by two, ये फॉर्मूला बन गया साइन टी का।
यहाँ पे आप एलसीएम ले लो और एलसीएम लोगे तो क्या निकल के आएगा, साइन टी आएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, minus sine square t plus one, ये वाला स्टेप आ गया। यहाँ पे आप देख लो ए तो ऑलरेडी दे ही रखा है और one minus sine square t किसका फॉर्मूला होता है, कॉस स्क्वायर टी का। और बटे में क्या दे रखा है आपको, साइन टी, और इसको मान लो आप समीकरण नंबर तीसरा। ऐसे फिर समीकरण दो को उठाइए, समीकरण दो का टी के सापेक्ष अवकलन, उसका अवकलन करोगे तो क्या निकल के आएगा, D Y over D T बराबर ए तो वहाँ पे है ही, साइन टी का अवकलन करोगे क्या आएगा, कॉस टी। तो ये आपका समीकरण नंबर चार। समीकरण चार में भाग लगा दो समीकरण तीन का, तो यहाँ से जब भाग लगाओगे तो क्या निकल के आएगा, D Y over D X. और यहाँ पे चौथे समीकरण में क्या दे रखा है आपको, ए कॉस टी, और तीसरे में क्या था, a cos square t upon sine t. यहाँ पे इसको आगे देखो, D Y over D x बराबर यहाँ से यहाँ पे क्या बचेगा, ए कॉस टी और ये साइन ऊपर आ जाएगा, बटे में क्या बच गया, a cos square t. Cos t से ये वाली घात कट जाएगी, ए से ए भी कट गया, तो D Y over D x बराबर D Y over D x बराबर बच जाएगा आपका टेन टी। यही आपका आंसर है। ये आपका कौन सा था, चौथे का बी। ये भी अच्छा प्रश्न है, एक बार मैं फिर रिपीट करना चाहूँगा इसको कि x बराबर ये दे रखा आपको a cos t plus log tan t by two. तो यहाँ पे समीकरण एक का टी के सापेक्ष अवकलन कीजिए। यहाँ पे अवकलन करोगे तो यहाँ पे आपको दे रखा है ए कॉस का क्या हो जाएगा, minus sine t, log tan t by two का क्या हो जाएगा, one upon tan t by two, और टेन टी बाई टू का अवकलन करोगे तो sec square t by two, और टी बाई टू करोगे तो वन बाई टू। यहाँ पे टेन टी बाई टू को मैंने खोल दिया साइन बटे कॉस के रूप में, ऐसे sec स्क्वायर को मैंने चेंज कर दिया, यहाँ से ये वाली घात कट जाएगी, किस लिए, क्योंकि यहाँ पे एक फॉर्मूला बन जाएगा two sine t by two cos t by two का, और यहाँ पे ये फॉर्मूला हो जाएगा साइन टी का। इसके बाद एलसीएम ले लो, माइनस के sine square t plus one upon sine t, और ये one minus sine square t किसका फॉर्मूला हुआ, कॉस स्क्वायर टी का। ऐसे ही आपने वो, और इसके बाद आपको पता ही है, ये हो गया आपका समीकरण नंबर चार, वो समीकरण नंबर चार नहीं, चौथे का बी, और चौथे के ए के लिए मैं आपको अलग से वीडियो बना के डालूँगा इसके लिए पूरी, क्योंकि अच्छा सवाल है वो। इसके बाद चलो इसमें एक आध और देख लेते हैं, एक आध क्वेश्चन और, क्योंकि पूरा ही काम, एक आध और देखो बेटा। अब ऐसे ही आप पाँच में का ए देखेंगे, सेम वही है, पाँच में के में कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए आपको, और पाँच में का बी जो है वो भी सेम टू सेम ऐसा ही है। आप सॉल्व करके देखो। इसके बाद आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर छः पे। क्वेश्चन नंबर छः आपको कई बार पेपर में भी आ चुका है। इसको करने का तरीका भी वो ये जो आपको अट्ठारहवें एग्जाम्पल के द्वारा मैंने आपको कराया था। अठारहवें एग्जाम्पल के द्वारा, जैसे देखो X cube plus Y cube बराबर आपको दे रखा है T minus one upon T, इसको समीकरण एक, और दूसरा आपको दे रखा है एक्स की पावर सिक्स प्लस वाई की पावर सिक्स बराबर T square plus one upon T square. तो यहाँ पे आपको सिद्ध करना है, और क्या सिद्ध करना है, एक्स की power four Y square D Y over D X बराबर एक। कई बार आ चुका है बोर्ड में। इसको आपने पहला समीकरण, इसको आपने दूसरा समीकरण मान लिया। तो यहाँ पे या तो आप अठारह वाले जो एग्जाम्पल वाला जो पैटर्न है उसको लगाओ, क्योंकि वहाँ पे हमने क्या बनाया था, होल स्क्वायर बनवाया था, या तो आप वो बना सकते हो, या फिर मैंने आपको एक तरीका और बताया था, दूसरा वाला तरीका जो इसमें मैं आपको लगा रहा हूँ, वो कौन सा है, ध्यान से देखना।
यहाँ पे आप एक काम कीजिए कि ये वाला जो स्टेप आपको दे रखा है कि x की पावर सिक्स प्लस y की पावर सिक्स, अगर इसको अपन खोलें तो ये किसका होल स्क्वायर के रूप में निकलेगा, x की पावर तीन प्लस y की पावर तीन का होल स्क्वायर करें। नहीं आई समझ में? मैं आपको देखो समझा रहा हूँ। जैसे कि यहाँ से अपन x cube plus y cube का होल स्क्वायर निकालें तो जब यहाँ पे होल स्क्वायर निकालेंगे तो क्या निकल के आएगा, x की पावर सिक्स प्लस y की पावर सिक्स, और फिर यहाँ से plus two x cube y cube, यही निकल के आएगा। अब यहाँ से इसको आगे देखो, अब क्योंकि x cube plus y cube ये तो आप ही को दे रखा है, ठीक है ना। अब यहाँ से इसको आगे देख लो, इसको मैंने यहाँ पे x की पावर सिक्स प्लस y की पावर सिक्स, ये तो मैंने यहाँ पे है, और यहाँ पे कर दिया मैंने x cube plus y cube का होल स्क्वायर माइनस का two x cube y cube. जब यहाँ पे इसको आगे सॉल्व करोगे तो x की पावर छः, इसकी, इसकी वैल्यू क्या दे रखी है आपको, T square plus one upon T square दे रखा है। यहाँ पे x cube plus y cube की पावर क्या होगी, t minus one upon T, t minus one upon T का होल स्क्वायर, और यहाँ पे आपको दे रखा है two x cube y cube. यहाँ पे आप इसको सॉल्व कर लो, T square plus one upon T square बराबर इसकी घात खोलोगे तो क्या आएगा, T square plus one upon T square और माइनस का टू, और माइनस के यहाँ पे two x cube y cube आपको दे रखा है। यहाँ से आप देखोगे ये वाला स्टेप पूरा कट जाएगा, और जब पूरा कटेगा तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, two x cube y cube बराबर माइनस दो।
यहाँ पे आप दो भी कॉमन लेके इसको हटा सकते हो, तो यहाँ पे एक्स क्यूब वाई क्यूब बराबर माइनस एक, और इसको मान लो समीकरण नंबर तीसरा। एक्स के सापेक्ष अवकलन कर दो, एक्स के सापेक्ष अवकलन, तो यहाँ पे अवकलन करोगे तो पहला एज इट इज, दूसरे का अवकलन करेंगे क्या आएगा, three y square dot d y over d x, ठीक है ना। फिर प्लस दूसरा एज इट इज, और पहले का करोगे तो क्या आएगा, थ्री एक्स स्क्वायर बराबर क्या है, जीरो, ठीक है ना। यहाँ से आगे हमने तीन, तीन को कॉमन लिया, तीन को जीरो में भाग लगा दिया, तो यहाँ पे क्या बचेगा, x cube y square dot d y over d x, फिर प्लस तो यहाँ पे क्या बच गया, एक्स स्क्वायर वाई क्यूब बराबर जीरो। चूँकि हमें सिद्ध करना है एक्स की पावर फोर, तो यहाँ पे क्या करेंगे, एक्स से दोनों पक्षों में गुणा, और जब यहाँ पे गुणा करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक्स की power four y square dot d y over d x, और यहाँ पे गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा, एक्स क्यूब वाई क्यूब बराबर जीरो, यही आएगा। और यहाँ से अब एक काम कीजिए, समीकरण तीन से मान रख दो, समीकरण तीन से मान रखोगे तो क्या निकल के आएगा कि x की power four y square dot d y over d x और plus x cube y cube की वैल्यू समीकरण नंबर तीन में देखो क्या दे रखी है, माइनस एक, तो यहाँ पे अपन ने क्या रख दिया, माइनस एक और बराबर क्या है, जीरो। इसको आगे सॉल्व कर दो, आता है एक्स की power four y square d y over d x बराबर क्या हो जाएगा, एक, जो आपको यही सिद्ध करना है, इति सिद्धम। ठीक है दोस्तों, एक बार फिर इसको आराम से समझना और समझने के बाद कोई प्रॉब्लम आए तो फिर मुझे बताना।